हेलो फ्रेंड्स मैं सलोनी और आपका वेलकम करती हूं मेरे किचन यानि समविदाज किचन में आज मैं लेकर आई हूं समोसे की रेसिपी समोसा एक बहुत ही पॉपलर स्नेक्स रेसिपी है इसे में स्टेप वाइज बहुत ही आसान तरीके से एकदम परफेक्ट कैसे बनेंगे यह सब दिखा कर इजिली बनाना बताऊंगी आशा है आपको समोसे की मेरी यह रेसिपी जो एकदम क्रिस्पी जैसा की आप देख रहे हैं और स्मूथ यानि चिकनी बनी है पसंद आएगी और अगर पसंद आए तो वीडियो को जरूर लाइक करें कमेंट्स दें और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे के लाल सब्सक्राइब बटन को जरूर दबा लें तो चलिए शुरू करते हैं समोसे की इंग्रीडियन्स और प्रोसेशस से समोसा बनाने के लिए सबसे पहले चाहिए डो और डो बनाने के लिए यहां मैंने दो कप यानि 200 ग्राम मैदा लिया है इसमें डालेंगे लगबग वन टी स्पून आजवाइन इसे ऐसे हाथेली पर रगर कर एड करेंगे हाफ टी स्पून नमक डालेंगे अब समोसा एकदम क्रिस्पी बने इसके लिए मैं डाल रही हूं 4 टेबल स्पून डिफाइंड ओल यहां इसकी जगा देशी घी या वनस्पती घी यानि डालडा भी यूज कर सकते हैं सब कुछ एकदम अच्छे से मिक्स करेंगे यहां मैश करते हुए इसे हाथों से हम ऐसे बाइंड करें त तो ऐसे तूटने चाहिए मिला लेते हैं इसे फिर से लगबग आधा कपसे थोरा कम पानी डो में मैंने तीन बार में थोरा थोरा करके एड़ किया है आठा मेंने स्टीफ लगाया है आप देख सकते हैं अब डो को ढखकर 15 मिन्यट के लिए साइड करते हैं और देख लेते ह सारी और समागडियां जो समोसे के लिए हमें चाहिए यहां है मेरे पास चार बड़े आलू जिने उबाल कर छीलने के बाद छोटे टुकड़ों में मैंने ऐसा तोर लिया है आलू को ज्यादा मैश नहीं करेंगे ऐसा ही करके लेंगे और यहां है फ्रोजन मतर आधा कप आप मतर भी उबाल कर ले सकते हैं लगभग 100 ग्राम है पनीर के छोटे क्यूप्स कटे हुए बरे टुकड़े में नहीं रखेंगे नहीं तो स्टफिंग में दिक्कत आएगी एक इंच अधरक और 5-6 लसुन की कलियों को मैंने यहां क्रश करके लिए हैं वन टीस्पून गरम मसा पाउडर और 1-2 टीस्पून चाट मसाला पाउडर एक हरी मिच बारीक कटी हुई आप तीखा पन स्वादा अनुसार बढ़ा ले या घटा ले हरी धनिया की पत्ती बारीक कटी हुई स्वादा अनुसार से थोड़ा कम नमक क्यूंकि मैदे में भी हमने नमक एड़ किया है कराई को गरम कर लिया है इसमें डालूंगी लगभग 2-3 टेबल स्पून ओयल के गरम होने के बाद हम हलका फ्राइब करेंगे इसमें पनीर के टुकरे तो सारे पीसे एक साथ डाल देते हैं चलाते हुए से हम लाइट फ्राइब करेंगे इस टिफ नहीं होने देंगे यह प इसे डाल देते हैं इससे स्वाथ बहुत अच्छा आता है इन दोनों को थोड़ा करकने के बाद कटी हुई हरी मिच को एड़ करेंगे इसे थोड़ा भूल लेंगे बूलने के बाद अब डालेंगे अधरक और लहसुन इसे लगभग आधे मिनिद तक भूनेंगे ताकि इस थोड़ा भून लेंगे लगभग आधे मिनट तक अब उबले हुए आलू जो तोरकर रखा है उसे डाल देते हैं और इसे में दो मिनट तक लगातार चलाते हुए भूनने के बाद इसमें थोड़ा थोड़ा उस टुकड़ों को मैं मैस कर लेती हुँ मगर ज्यादा हो गया है और फ्राइट पनीर के टुक्रे डाल लेंगे धनिया की पती भी आइट कर देते हैं और सब को अच्छे से मिला लेते हैं इस टफिंग तयार है फ्लेम को बंद करते हैं और इसे निकालकर एक तरफ रखेंगे जब तक यह ठंडा होगा हम डो जो गूत कर रखे हैं ने वह चेक कर लेते हैं इसे बाउल से निकालकर ऐसे एक बार मिला लेंगे ऐसे मिलाने के बाद इसकी एक बड़ाबर की लोईयां यहां मैं चाकू से काट रही हूं आप हाथों से भी तोर सकते हैं, इसमें से एक लोई लेकर ऐसे हाथेलियों से गोल करेंगे, यह डो इस्टिफ होता है, तो थोड़ा दबा कर चिकना करेंगे, अब इसे बेल लेंगे, इसे गोल गोल गुमाते हुए बेलते जाएंगे, और कोशिश करेंगे, ओवर शेप में देने से समोसे के स्टफिंग डाल कर जब हम पैक करेंगे तो आसानी होगी, तो यहाँ सीट को मैंने ज्यादा पतला नहीं किया है, इसे बीच से ऐसे चाकू से दो टुकडों में काट लेंगे, और एक तरफ रख लेंगे, आपको समोसे की पतली या मोटी जैसे भी लेयर प इसके आधे में थोड़ा पानी लगा दें उंगली से, इसके बीच से इसे दोनों तरफ से उठा कर ऐसे चिपका देंगे, और इस नीचे के इस हिससे को ऐसे अच्छी तरह दबाएंगे, ताकि समोसे तलने पर यहाँ से खुले नहीं, शेप एकदम प्रोफेशनल आएगा, स्टफिंग डालेंगे, इसमें स्टफिंग की मातरा समोसे के साइज के अनुसार डालें, मैं दो चमच डाल रही हूं, इसे हलका सा प्रेश करेंगे नीचे की तरफ, इस पर चारो तरफ से थोड़ा पानी लगा लेंगे, और अब इन दोनों परतों को उंगली से दबाते अच्छे से पैक कर देंगे, चेक कर लें, यह कहीं से खुली या कम दबी न रह जाए, तो यहां एक समोसा एकदम परफेक्टली स्टफ कर लिया है, एक और तरीका स्टफिंग और पैकिंग का मैं दिखा देती हूं, सेम प्रोसेस से पानी लगा कर इसे तीकोना ऐसे चिपक को अच्छे से चिपका दें, तो दूसरा समोसा भी मैंने स्टफ कर लिया, आपको दोनों में से जो तरीका अच्छा लगे, इजी लगे बनाए, तो यहां मैंने 10 समोसे मीडियम साइज के स्टफ करकर रेडी कर लिये हैं, अब इसे हम तल लेते हैं, तो तलने के लिए यहां मैंने ओयल को मीडियम हीट किया हुआ है, एक छोटा टुकड़ा अगर हम इसमें डाले तो ऐसे धीरे से उपर आना चाहिए, इतने गरम ओयल में ही समोसे तलेंगे, इससे क्या होगा कि समोसे एकदम चिकने तलेंगे, फ्लेम लोटू मीडियम के बीच में रखेंगे, अब समोसे को यहां एकदम अराम से तलेंगे, जल्दबाजी नहीं करेंगे, चारो तरप से समोसे को पलट पलट कर चलाते हुए गोल्डन ब्राउन करेंगे, इससे यहां समोसे एकदम दुकान जैसे क्रिस्पी बनेंगे, यहां यहां समोसे अच्छे से पक गया हैं, एकदम चि इने भी निकाल लेते हैं। आप देख सकते हैं इसे तोरने पर समॉसा कितने प्रोफेशनल एकडम क्रिस्पी और खस्ता बना है। गर्मा गर्म समोसी की प्लेटिंग धनिया की हरी चटनी और इमली की चटनी या अपने पसंद की किसी भी सौस या चटनी के साथ करें खाएं तो मेरी बताईगे टिप्स और टाइमिंग का ध्यान रखते हुए आप इसे बनाएं अपने अनभो या सजेशन्स कमेंट्स करके ब तूने! Thank you!